पहली बात तो मुझे यह लगता है विल्कुल क्लियरली कि हर विशय रत्ति के लिए नहीं होता हर माध्यम की अपनी छोटी बड़ी जैसी भी है कुछ सीमा तो होती है कुछ एक परीदी तो बनती है चाहे वो काफी विशाल हो और उसके अंदर आपको पूरी छूट मिली है प तो क्योंकि अगर आप हर सब्जेक्ट को अगर आप लाना चाहेंगे दृत्ति में तो कहीं न कहीं समझोता आपको पक्का करना पड़ेगा यह तो पक्की बात है रही बात इस तरह के सब्जेक्ट की कि अगर आप वाटर कंजर्वेशन की बात कर रहे हैं या पल्यूशन की बात कर रहे हैं तो इनको जवाब रित्ति में खोजने की कोशिश करते है और खोज लेते हैं बात बन जाती है कि आगर आपने pollution की बात की और कहीं आपने एक reference दे दिया कि क्यूंकि रित्ति में तो कृष्ण को नाचते ही रहे हैं और कालिया दवन तो करते ही रहें, तो जमना में कालिया का होना और उसका जल प्रदूशन होना तो बहुत आपस में मेल खा सकता है, तो या तो आप इस तरह की बात खोजने की कोशिश कर रहे हैं नृत्य में, मुझे ऐसा लगता है, और क्योंकि जब तो उसको एक थोड़ी डेप्थ मिल जाती है, गहरा ही आपके सामने उसकी आजाती है, और आपके सामने एक दाइरा बड़ा खुल जाता है, क्योंकि जितना हमारी, मतलब एक बड़ा अध्भुत है कि आज की जितने संदर्भ हैं, वो अधिकतर आपको अपने पिछले सारे आप वेदिक काल से जाई है, पुरानों तक आजाई है, आपको कही न कहीं मिल जाते हैं, और चाहे आज की, आप देखें कि अगर आप महाभारत को या इसको देखें, तो महाभारत की जितने चरित्र हैं, उनमें अगर हम आज की समाज वेवस्था की बात कर रहे हैं, तो उस सामाजिक वेवस् कौरव और पांडव पैदा ही नहीं हुए, या ध्रापती के पांचपती कैसे हो गए, तो ये जो इतना खुलापन हमारे सामने वैसे ही अवेलेबल है, अगर आप उससे देख पाते हैं, या कैसे नियोग की प्रथा हुई और उसके अंदर सारे लोग पैदा हो गए, और प तब तो वो कुछ अच्छा बनता है, नहीं तो फिर एक वो तरह नारेटिव बन जाता है, उसमें ड्रामा जादा होता है और डांस कम हो जाता है, ये मेरा अपना मानना है, और रही बात, अगर मैं ये कहूं कि अगर आप एड्स पे कुछ कर रहे हैं, या आप रेप पे कु जा सकता है, वो जितना शिद्दत से नाट्य में जा सकता है, या वो फिल्म में तो जाता ही है, तो समझ में आता है, पन रित्य में, जैसे मैंने एक प्रोडक्शन देखा था, जब तहेज के लिए बहुत सारी खत्याएं हो रही थी, और वो एक बड़ी रित्यांगना ने क किया था, दिल्ली में, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था, इसलिए कि स्टेज पर, क्योंकि स्टेज के ऐस्थैटिक्स होते हैं, नाट्य शास्त्र ने कहा है कि हमारी जो रस की थियरी है, उस उस रस सिद्धान्त में ये कहा गया है, जो शास्त्रिय सिद्धान्त रस का, जो साहित्य और अन्य कलाओ सभी पर एक साथ लागू होता है, उसमें ये कहा गया है कि जो विद्रूप है, जो डिस्गस्ट है, उसको जब तक कि बिल्कुल ही जरूरी ना हो बाहर ना निकाला जाए, वो सामने ना किया जाए, क्योंकि डिस्गस्ट या क्या उसका दूसरा शब्द है, कौन सा रस है ये, देखिए, मैं बिल्कुल बूल गई है, वीभत्स, वीभत्स, तो वीभत्स जो है, वो आपके सामने तभी आना चाहिए, जब उसकी बिना काम ही नहीं चल सकता, ये हमारी रस, सिद्धान हमारा कहता है, पर आप अगर कि हॉलिवुड की जितने फिल्में हैं, उनमें तो एटी फिल्म से शुरू हो गया, तो वीभत्स ही सामने है, सारी, और वो धीरे-दीरे तो फिर आपको यूमन ब्रेन अमेजिंग होता है, कि वो इस तरह धीरे-दीरे आप विद्रूपता को देखते-देखते उसे प्यार करने लग जाते हैं, क्यांकि वो आपको अच्छी लगने लग जाते हैं, यह होता है, और हो सकता है, तो वहां उस कारिकरम में मैंने, जिस कारिकरम के मैं जिक्र कर रही थी, उसमें मैंने देखा कि एक फंदा लटका हुआ था, हासी का, उपर, स्टेज से, और फिर उसमें फिगर जैसा डालके उसे लटका भी दिया गया, जो कि मेरे लिए तो बहुत खराब था देखना, और मुझे लगा कि, क्योंकि इस तरह के सब्जिक्ट पर जब आप काम करते हैं, वाटर पर काम करना बिलकुल पॉसिबल है, और मैं इस दिए नहीं कह रही, क्योंकि मैंने किया है, जल पे काम, और इसलिए कि जल के इतने सारे रूप निकलते हैं आपके आसपास, और अगर आपको अपना माध्यम समझ में आता है, और उसमें आपको सूझता है, तो फिर आप उसमें अनंत संभावनाएं देख सकते हैं, पर इन सारे सब्जेक्ट पे मुझे लगत तो उसको मैं रित्य से थोड़ा अलग करती हूँ, मुझे वो थोड़ा सा रुच्चता नहीं है इस बातचीत का मेरा आखरी सवाल जो है, वो अब जो आपके धेर सारे शिष्ये हैं, उनके लिए बहुत जरूरी है, और वो बहुत सारे लोग जो कथक सीख रहे हैं, कहीं किसी भी गुरू से सीख रहे हैं, उनके लिए बहुत जरूरी है एक गुरू के तौर पर आप जब अपने शिश्यों को सिखा रही होती है और वो समय आता है जब आप अपने शिश्यों को ये इजाज़त देती है कि अब तुम इंडिविजनल प्रोग्राम कर सकती हो तुम इतने मिच्योर हो गय हो कि डांस कर सकते हो अकेले जाके मन्च अब सम्हाल सकते हो, कौन सी चीज बताती है कि तुम्हें ये नहीं करना है, क्या करना है तो आपने उसको बहुत लंबे समय तक बताया होगा, क्या नहीं करना है, क्या बताती हूँ? कि मेरे साथ रहते रहते मेरे स्टुडेंस बहुत सारी बातें समझ ही जाते तो मुझे ऐसा मौका मिलता नहीं कि मैं उनसे कहूं कि ये मत करना या ऐसा नहीं करना तो क्यूंके कुछ तो मुझे औश्राथ करते हैं और मैं खुद अपने आप में मेरा बड़ा जबर्दस रहता है अगर कहीं शायद तो बहुत सारी चीजें तो वो मेरे से देख के सीख लेते हैं, बहुत सारी चीजें वो ऐसी भी सीखते हैं, जो कहते हैं कि यह हमें गुरुजी की तरह नहीं करनी है। तो वो जैसे एक बात जो मैं सामाने तह वो सभी कथक डांसर के लिए मैं कहती हूं कि और जो इस समय खासतोर से जब यह मीडिया हमारे सामने मीडिया केवल एगे ही रहे गया जब बातचीत का तरीका इस पिछले कोरोना काल में, तो बहुत सारा कथक पे असर या कहना चाहिए कि बॉलिवुट का बहुत सारा असर रहा, कि उन गानों को लेकर कथक डांसर ने, जो यंग स्टुडेंट्स हैं उन्होंने, यह कहकर कि भी अभिने कर रहे हैं और वो किसी फिल्मी गाने के उपर काम कर रहे हैं, तो मुझे सिर्फ इतना लगता है कि बहुत सोच समझ कि इस वो गाना एक फिनिश्ट प्रोड़क्ट की तरह है, जो धेर सारी एडिटिंग लाखों करोडों रुपिया खर्च करने के बाद आप तक पहुंचा है, उसे आप एक भी मंच और फिल्म के बीच में यह अंतरतु हैं कि आपके पास रीटेक्स का टाइम नहीं है ना मंच पर बंच पर आपको रीटेक्स नहीं, आपको एक बार में करना है तो उसमें आप या तो उससे इतना बहतर कर जाएं कि फिर आपकी तुलना ना हो, इतना अलग कर जाएं कि आपकी तुलना ना हो। पर अगर आप कहीं in between हैं तो वो बहतर है कि ना करें, क्योंकि उससे आप कथक को भी नुकसान पहुचाते हैं, कथक को भी नुकसान पहुचाते हैं और कथक के जो अगली पीड़ी आ रही है, क्योंकि हमारे बाद वाली पीड़ी ने तो थोड़ा समझा है, अब उसके आगे पीड़ी आ रही है, उसको लगेगा कि यह करना बिलकुल सामाने बात है. तो हमें जो अपनी तरह से एक संगीत बनाना, संगीत सहियोजन जो हमें आना चाहिए, एक डांसर को गायन, वादन, रित्त, तीनों चीज़ें आने चाहिए. चाहे वो करना सके पर कम से कम उसका एक समझ उसके अंदर हो वो सकता है गाना ना आता हो पर कम से कम कान इतना तयार हो कि आपको या आपको यह पता हो कि मुझे इस राग में यह चाहिए या आपको आपकी किसी कॉमपोजिशन के लिए कौन सी ताल चाहिए या किस ताल में आपको किस ताल का क्या मूड है यह आपको समझ में आना चाहिए तो इस सब की समझ आपको पैदा होनी चाहिए तो उसके लिए आपको अपने माध्यम पर पूरी पकड़ चाहिए तो जब आप इस तरह के समझतों की तरफ बढ़ते हैं तो आप अपना नुकसान करते हैं, साथ में आप कथक का भी नुकसान करते हैं क्योंकि कथक को बहुत हलका समझ लिया जाता है, जैसे ही वो बॉलीवूट की तरफ देखते हैं तो मुझे लगता है कि ये मेरे सारे स्टुडेंट्स अच्छी तरह जानते हैं और मैं सामानेते सभी कथक के डांसर को ये बात कहती हूं कि आपको बॉलिवट की चीज़ों को नहीं करना चाहिए वो अपनी जगे है उसकी उतनी ही इंपोर्टेंस है वो इतना ही सुन्दर है इतना ही मेहनत से बनाया गया है और आपका मंच उतने ही मेहनत से दूसरी तरफ खड़ा हुआ है तो उन दोनों को मिक्स नहीं करना चाहिए ये एक बड़ा नो-नो है मेरी तरफ से बड़े नो-नो के साथ आपका बहुत-बहुत धन्यवाद आपने समय निकाला और जहां से हमने शुरुआत की थी बातचीत की कोरोना काल है तो इसलिए ध्यान रखिया है आप अपना और हम लोग दिल्ली में आपका इंतजार कर रहे हैं दिल्ली छोड़के आप जैपूर चली गए और दिल्ली आप लोट के आई है तो हम लोग को मुलाकात भी हो और फिर बातचीत तो होती ही रहेगी बहुत-बहुत धन्यवाद और आप भी अपना ख्याल रखें बहुत और आपने बहुत ही अप रत्याशित सवाल पूछें इसके लिए धन्यवाद आपका कि मैं उसका जवाब भी दे पाई हूं शायद पागी तो फिर आप देखा जाएगा कि कैसा आप इसको सामने लाते हैं सो धन्यवाद आपका पहलाने का एक मंच है जो एक रेजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खासतोर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे